नमस्कार, मैं हूं तान्या कसौधन और आप देख रहे हैं टीवी ट्वेंटी फोर। अक्सर देखा जाता है कि फैंस को या यूं कहें कि ऑडियंस को अपने फेवरेट स्टार्स या बॉलीवुड एक्टर एक्ट्रेसेस के बारे में जानना, उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में जानने में लोगों को ये इंटरेस्ट होता है कि वो उनके बारे में जानना चाहते हैं कि कौन कब शादी कर रहा है, किसकी पर्सनल लाइफ में क्या चल रहा है। ऐसा लोगों को जानने में काफ़ी इंटरेस्ट रहता है। वहीं Sonakshi Sinha को लेकर बड़ी अपडेट सामने आ रही है। दरअसल वो अपने पर्सनल लाइफ में काफ़ी बिजी रहती हैं और बॉलीवुड फिल्मों में भी उन्हें अच्छा मौका मिलता रहता है। लेकिन बॉलीवुड एक्ट्रेस Sonakshi Sinha पिछले काफ़ी समय से अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर चर्चा में भी हैं। एक्ट्रेस को लेकर अक्सर खबरें आती रहती हैं कि वो ज़ाहिर इकबाल को डेट कर रही हैं। दोनों अक्सर साथ में देखे भी जाते हैं और पेपराजी के द्वारा स्पॉट भी किए जाते हैं। वो चाहे मौका कोई इवेंट का हो या कोई वेकेशन का समय हो, दोनों अक्सर साथ में ही रहते हैं। ऐसे में Sonakshi Sinha के फैंस के लिए एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। दरअसल सोनाक्षी अपने रूमर बॉयफ्रेंड ज़ाहिर इकबाल के साथ शादी के बंधन में बंधने जा रही हैं। जी हाँ, खबरों की माने तो दोनों इसी महीने में शादी के बंधन में बंध जाएंगे। हालांकि सोनाक्षी के द्वारा अभी तक इस पर कोई ऑफिशियल ऐलान नहीं किया गया है, ना कोई अपडेट दी गई है। लेकिन आपको याद हो कि हीरा मंडी के प्रमोशन के दौरान कपिल शर्मा शो में आए सोनाक्षी ने कहा था कि वो शादी करने के लिए बेताब हैं और जल्द ही शादी करना चाहती हैं। खबरें सामने आ रही हैं कि वो चौदह दिन बाद यानी तेईस जून को Sonakshi Sinha ज़ाहिर इकबाल के साथ शादी कर सकती हैं और ये शादी मुंबई में ही ऑर्गेनाइज होगी। रिपोर्ट्स की माने तो ज़ाहिर इकबाल और Sonakshi Sinha एक दूसरे को काफ़ी लंबे समय से डेट कर रहे थे, लेकिन उन्होंने अपने रिश्तों को कभी भी ऑफिशियली स्वीकार नहीं किया, मगर उन्हें अक्सर साथ में देखा जाता रहा है। इतना ही नहीं, Sonakshi Sinha के बर्थडे पर ज़ाहिर इकबाल ने प्यार का भी इजहार किया था। उन्होंने सोशल मीडिया पर उनकी फोटो शेयर कर जन्मदिन की बधाई देने के साथ खूब सारा प्यार भी लुटाया था। वहीं उनकी शादी को लेकर ये भी कहा जा रहा है कि उनकी वेडिंग इंटीमेट वेडिंग सेरेमनी होगी और इसमें काफ़ी मेहमान आने वाले हैं। उनकी शादी की गेस्ट लिस्ट भी तैयार हो चुकी है। इसमें करीबी दोस्त और परिवार के लोग भी शामिल होंगे। साथ ही हीरा मंडी की पूरी टीम कास्ट को भी इनवाइट किया जाएगा। वहीं इस खबर के सामने आते ही उनके फैंस में काफ़ी उत्साह देखने को मिल रहा है। तो अब Sonakshi Sinha शादी के लिए पूरी तरह से तैयार हैं और तेईस जून को उनकी शादी ज़ाहिर इकबाल के साथ होने जा रही है। इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम और बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए टीवी twenty four network.